NEWS PR को अपनी ओर से धन्यवाद देना चाहता हूँ। धन्यवाद इसलिए आपको देना चाहता हूँ कि आप राज्य के सामयिक विषयों को हमेशा उठाने का काम कर रहे हैं और अब सोशल मीडिया के माध्यम से ही हम लोग आम जनता तक पहुँच रहे हैं। जो मुख्य चैनल सब है न्यूज़ का, वो तो आम जनता की आवाज़ को उठा ही नहीं रहा है। इसलिए आप अपने काम में उत्साह बढ़ा करके आगे बढ़ते रहिए, लगे रहिए। हमारी पूरी पूरी शुभकामना आपके साथ है। NEWS PR आगे बढ़े, इसके लिए मैं कामना करता हूँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, रिया सिन्हा आपके साथ है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने OBC को प्राथमिकता नहीं मिलने पर आवाज उठाई थी। उन्होंने कहा था कि नीट परीक्षा में OBC के छात्रों को आरक्षण नहीं है और आखिर bjp को OBC के छात्रों से क्या दिक्कतें हैं। और अब एक बार फिर से उनको साथ मिला है सुशील मोदी का, जो हमारे उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। थोड़ी देर पहले नेता प्रतिपक्ष ने भी ट्वीट किया है, सुशील मोदी ने भी लगातार ट्वीट्स किए हैं। सुशील मोदी का कहना है कि केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देना चाहिए कि OBC के छात्रों को भी आरक्षण मिले तमाम मेडिकल एग्जाम्स में। अब हम आपको डिटेल में इस खबर को बताते हैं। sushil kumar modi सबसे पहला ट्वीट करते हैं, लिखते हैं, सुप्रीम कोर्ट के 2007 के एक आदेश के तहत ऑल इंडिया कोटे की 15% सीटों पर नामांकन में एससी को 15 और एसटी को 7.5% आरक्षण तो मिलता है, मगर OBC के लिए आरक्षण का कोई भी प्रावधान नहीं है। वहीं राज्य सरकारें 50% सीटों पर अपनी नीति के तहत एससी, एसटी और OBC को आरक्षण देती है। मालूम हो कि 2017 के बाद देश भर के मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन के लिए नीट परीक्षा आयोजित की जाती है, जिसकी मेरिट लिस्ट की 85% सीट राज्यों व 15% ऑल इंडिया कोटे के तहत केंद्र को दी जाती है। आगामी इक्कीस सितंबर 2021 को मेडिकल में नामांकन के लिए ऑल इंडिया स्तर पर नीट की परीक्षा आयोजित होने वाली है। अगर उनके पहले उसके पहले सुप्रीम कोर्ट का फैसला OBC आरक्षण के पक्ष में आ जाता है तो इससे इस श्रेणी के छात्रों को नामांकन का लाभ भी मिलेगा। केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देकर ऑल इंडिया कोटे से मेडिकल में नामांकन के लिए OBC को 27% आरक्षण देने पर पहले ही अपनी सहमति दे चुकी है। मद्रास हाईकोर्ट द्वारा इसी मुद्दे पर गठित 5 सदस्यीय कमेटी ने भी OBC के आरक्षण के पक्ष में अपनी राय दी थी। राज्यसभा में मंगलवार को शून्यकाल के दौरान सरकार का ध्यान आकृष्ट कराते हुए कहा कि वह मेडिकल में नामांकन के लिए राज्यों में मिलने वाले केंद्र के 15% ऑल इंडिया कोटे में एससी एसटी की तरह OBC को भी 27% आरक्षण देने के लिए शीघ्र फैसला देने का सुप्रीम कोर्ट से आग्रह करे। केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट से आग्रह करे कि ऑल इंडिया कोटे के 15% से मेडिकल नामांकन में OBC को 27% आरक्षण पर शीघ्र फैसला दे। इसके बाद तेजस्वी यादव का भी ट्वीट हम आपको पढ़कर सुनाते हैं, जो तेजस्वी यादव ने थोड़ी देर पहले ही किया है और क्या लिखते हैं वो नीट के छात्रों के लिए, वो आपको बताते हैं।
तेजस्वी यादव लिखते हैं, राजद पिछड़े वर्गों के सामाजिक और शैक्षणिक उत्थान व उन्नति के लिए कटिबद्ध है। हम केंद्र सरकार को पिछड़े की हकमारी नहीं करने देंगे। बहुमत के घमंड में चूर केंद्र सरकार याद रखे कि इस देश में पिछड़ों की आबादी 60 से 70% है। केंद्र को नीट में आरक्षण लागू करना और जातिगत जनगणना करवाना ही होगा। तो नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी क्लियरली नीट को लेकर पहले भी वो कह चुके हैं कि जिस तरीके से राजद सड़क से संसद तक पिछड़ों की लड़ाई लड़ रही है, नकली OBC प्रधानमंत्री के नेतृत्व में BJP एनडी jDU सरकार नीट मेडिकल परीक्षा में चौदह हजार पिछड़े वर्गों की सीटें रख खा गई है। आज राज्यसभा में राजद सांसद मनोज कुमार ने जो OBC आरक्षण का मुद्दा उठाया है और नीतीश कुमार को bjp के तलवे चाटते रहेंगे, वो उन्होंने ये भी तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए उसी के दौरान कह दिया। उन्होंने ट्वीट कर कर ये बातें कही है। आपको बताएं कि क्लियरली कहा गया है कि जिस प्रकार से सरकार जो है OBC छात्रों को नज़रअंदाज कर रही है, उन्हें वो करने नहीं देंगे। आपको बता दें कि आज यह मुद्दा राज्यसभा में उठा है, जिसके बाद सुशील मोदी ने इसकी जानकारी ट्वीट देकर दी है और उन्होंने भी कहा है कि केंद्र सरकार को हलफनामा देना चाहिए और नीट के एग्जाम में OBC के छात्रों को भी प्रेफरेंस मिलना चाहिए, उन्हें भी आरक्षण मिलना चाहिए 27% का। और तेजस्वी यादव ने भी मेंशन किया है इन बातों को। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और भी खबरों के लिए बने रहे NEWS PR के साथ।